कैसे हो बच्चों? हिंदी की क्लास में आपका फिर से स्वागत है। आज हम नया व्यंजन सीखने वाले हैं और वो नए व्यंजन का नाम है ढ। व्यंजन ढ। चलो देखते हैं व्यंजन ढ। ढ। ढ से ढोलक बाजे ढम ढम ढम। ढ से ढोलक। ढ से ढीला ढीला मतलब लूज, जैसे कि अपना पायजामा ढीला हो जाता है। ढ से ढक्कन। हमें हमेशा खाने की चीजों को ढक्कन से ढक कर रखना चाहिए। ढ से ढकना। जब हम बाहर धूप में जाते हैं, हमको पूरी बाजू के कपड़े पहनकर अपने आप को ढकना चाहिए। ढ से ढेर। जब कोई भी चीज एक के बाद एक इकट्ठी हो जाती है, उसे ढेर बोलते हैं, जैसे कि किताबों का ढेर। ढ से ढोकला, नरम नरम और मीठा नमकीन। ढ से ढ से ढालना। प्लास्टिक की बोतल बनाने के लिए प्लास्टिक को ढांचे में डाल के बॉटल के शेप में ढालना। ढ से ढलान। जब पहाड़ी रास्तों में जाते हैं, हम ढलान देखते हैं। अब हम सुनेंगे ढ की कहानी। एक दिन दोपहर को ढाई बज रहे थे। ढोलू ढीला सा पजामा पहनकर ढोकला खाने बाहर गया। रास्ते में उसने प्लास्टिक वेस्ट का ढेर देखा। उसे देखकर ढोलू बहुत उदास हो गया। ढोलू प्लास्टिक का सामान बनाने वाली फैक्ट्री में गया। वहां जाकर एक आदमी ने उसे बताया कि प्लास्टिक के ढांचे में डालकर कैसे उसका आकार देते हैं, कैसे बॉटल बनाते हैं। फिर वो आदमी ने फैक्ट्री के सामने प्लास्टिक वेस्ट का ढेर दिखाया और बताया कि कैसे उन लोग उसे रिसाइकल करते हैं। चलते चलते ढोलू एक दुकान पर पहुंचा। वहां उसने देखा कि खाने का सारा सामान ढका हुआ है और पास में ही एक ढोलक बज रहा है, ढम ढम ढम। कैसी लगी कहानी?
जैसे कि आपको मालूम है, हर एक व्यंजन पढ़ने के बाद में हम उसका राइटिंग करते हैं। तो हम अभी व्यंजन ढ का राइटिंग करेंगे। उसके लिए आपको कौन सी बुक चाहिए? सही बताया, my skill book. उसके बाद में आप पेज नंबर खोलोगे और लेफ्ट साइड पे डेट लिखोगे। Page number four three forty three. Page number four three forty three में आपको लेफ्ट हैंड साइड पे ऐसे डेट लिखनी है। कौन सी डेट लिखोगे? Twenty three seven twenty. उसके बाद में चलो प्रैक्टिस करते हैं कैसे व्यंजन ढ लिखते हैं। आपको जैसे कि मालूम है, हमको हिंदी तीन लाइन के बीच में लिखनी होती है। पहली रेखा जो है उधर से शुरू करके हम स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे, पर वो स्टैंडिंग लाइन दूसरी लाइन को टच नहीं करेगी। छोटा स्टैंडिंग लाइन वो दूसरी लाइन को टच नहीं करना है। फिर हमको बड़ा सी बनाना है जो तीसरी लाइन को टच करेगा। फिर ऐसे अंदर जाते हुए छोटा सा गोला बनाना है। ये हो गया व्यंजन ढ। और एक बार लिखेंगे, पहली लाइन से दूसरी लाइन के बीच में छोटा स्टैंडिंग लाइन, परंतु वो पहली स्टैंडिंग लाइन दूसरी लाइन को टच नहीं करेगी। फिर एक सी बनाएंगे जो तीसरी लाइन तक बनेगा और उसको टर्न करके आधा गोला हो गया ये ढ। और एक बार लिखेंगे, पहली लाइन से दूसरी लाइन के बीच में छोटा सा स्टैंडिंग लाइन, परंतु ये लाइन दूसरी लाइन को टच नहीं करेगा। फिर उधर से हमको सी बनाना है, आधा गोला जो तीसरी लाइन को टच करेगा। फिर उसको ऊपर लेते नीचे जाना है अंदर की तरफ और ऐसे छोटा सा गोला बनाना है। और स्लीपिंग लाइन बनाना कभी भी नहीं भूलना है हिंदी में। ये हो गया आपका ढ। और एक बार लिखेंगे, पहली लाइन और दूसरी लाइन के बीच में छोटी सी सीधी लाइन, परंतु वो दूसरी लाइन को टच नहीं करेगी। फिर वहाँ से आधा गोला मतलब सी, उसको तीसरी लाइन को टच करना है। ऊपर थोड़ा सा जाना है परंतु दूसरी लाइन को टच नहीं करना है। उधर से अंदर जाते हुए छोटा सा गोला बनाना है, स्मॉल सर्कल, और पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन बनानी है। ये हो गया आपका ढ। बच्चों, आपको ये पूरा पेज राइटिंग करना है और अच्छे से ढ लिखने की प्रैक्टिस करनी है। जब भी आप ढ लिखो हमेशा बोलना है, ढ से ढक्कन, ढ से ढोकला, ढ से ढलान, ऐसे अच्छे से बोल के लिखने की प्रैक्टिस करनी है। अभी हमने व्यंजन ड भी सीख लिया और ढ भी सीख लिया। अभी देखेंगे व्यंजन ड और ढ साथ में कैसे लिखते हैं।
Vyanjan ड और ढ साथ में लिखने के लिए हमको अपनी ग्रीन कलर की हिंदी नोटबुक लेनी है। उसमें हम नेक्स्ट पेज ओपन करेंगे। उसके बाद में लेफ़्ट साइड कॉर्नर में डेट लिखेंगे और टू टाइम्स ड लिखेंगे। पूरा लाइन में प्रैक्टिस करनी है। एक के नीचे एक व्यंजन लिखने हैं, एक इधर एक उधर, वैसे नहीं लिखना है, वो अच्छा नहीं लगता है, वो नीट नहीं लिख लगता है। ड लिखने के बाद में हम व्यंजन ढ लिखेंगे, वो भी दो बार लिखना है। ऐसे अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, नीट हैंडराइटिंग में लिखना है, एक के नीचे एक। मुझे आशा है बच्चों आपको व्यंजन ढ और व्यंजन ड और ढ कैसे लिखना वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।